कितना बड़ा हाईलेट हो चुका है ये देखे दोस्तों बहुत आच्छा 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 है प्यास और एक गड़ा पाव किलो पाव किलो है ये देखे बहुत गजब आया है आप प्यास का बारे में आज के यूड़ सूड़े में जाने के दोस्तों चार महिना हो चुका है प्यास को यह देखिए दोस्तों यह प्यास है और कितना बड़ा गड़ा हो चुका है और 15 दिन में प्यास निकालने के लिए आएगा दोस्तों यह देखिए कितना बड़ा हाइ किलेट हो चुका है दिए कि रोस तो बहुत आच्छा आच्छा है प्यास और यह कट कर रहे दोस्तों बहुत अच्छा प्यास आया है देखिए 10 रुपई किलो गए तो भी 50 किंटल होता है दोस्तों अराम से यह देखिए और यह पूरा हरा सो देख रहे हैं तो पूरा यह प्यास है यह देख सकते हैं और कम खर्चा में इसको रोग भी ज्यादा नहीं आता है और बहु यह देखिए प्यास और भूद एक प्यास पाव किलो पाव किलो के प्यास है और हमारा किसन साथी एकट कर रहे है यह खोड़ पत्री बहुत अच्छुका है अंदर अभी प्यास निकालने के दिक्कत होता है और भूद गजब आया है दोस्तों पच्चास किंटल निकलेगा इसमें आराम से एक एकर और दस रुपए से किलो जा रहा है बीस रुपए किलो बिक्रा है भी मार्किट में दोस्तों यह देखिए और बीस रुपए किलो बिक्रा है तो उसी साब से देखिए कितना इस प्यास से कितना पैसा होगा दोस्तों और यह देखिए पचास किंटल कितना किंटल निकलेगा ह। पांच गंगण Sound ऐस दले मारी प्यास और लाल गड़ा है और तीन बार बना दिए इसके कईसा कईसा हुगाना है क्ईसा क्या करना है दोस्तों वह श्यान खालआ मंड़ि कर और यह कर का दगा है दोस्तों पूरा ये खेट ये देखिए और भोद अच्छा है प्यास और 20 रुपए किलो भिक्रा है अभी मार्किट में दोस्तों और 15 दिन को आएगा हमारे कुछ रेट मिलेगा के नहीं ये देखिए 20 रुपए किलो है अभी रेट और 20 रुपए से 50 कुंटल बोले तो कितना एक लाक रुपए हता है दोस्तों और 20 इसमें 20,000 रुपए खर्चा आया है पूरा टोटल मिला के और इसमें रोग भी नहीं गिरता है कुछ भी नहीं गिरता है दोस्तों इसमें दो बार यूरिया डाले है और डीएपी यूरिया और बाद में इसको कुछ भी नहीं डाले ह इसमें रोग ने आयता है दोस्तो प्यास में और खेती कर सकते हैं प्यास की बहुत आच्छी और इंकम कर सकते हैं ये देखिए खोड़ पत्री ये सारा कट कर रहे हैं और ये भोध हो चुका है दोस्तो और ये देखिए आप खेती आईसा कर सकते हैं दोस्तो और आज की वीड वंदे मातरम जे किसा